उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में चार दिन पूर्व दस साल की बालिका के मडर केस का पुलिस ने खुलासा कर दिया है इस मामले में पुलिस ने मुख्या आरोपी और उसे संरक्षन देने वाले रिश्टेदार को गिरफतार किया है पुलिस से मुताबिक दुशकर्म के प्रयास में असफल होने पर बालिका की हत्या की गई थी पुलिस ने मुख्या आरोपी पर पंदरा हजार का इनाम भी घोशित किया था एस पी ने आरोपियों को अधिक्तम सजा दिलाने की बात कही दरसल तुर्क पटी धानक शेत्र के गुरवलिया गाउं निवासी दस साल की एक बालिका 27 नवंबर को अकेले अपने घर जा रही थी रास्ते में अकेला देखकर गाउं निवासी माईगर ने उसे चाकू दिखा कर रोक लिया इसके बाद विजयपूर दक्षन पटी के रहने वाले एक वैक्ती के खेत में ले जाकर उसके साथ दुश्कर्म का प्रयास करने लगा बालिका ने अरोपी की हरकत का विरोध करते हुए शोर मचाया माईगर को लगा कि वेप पकर लिया जाएगा तो उसने चाकू से बालिका की गला रेट कर हत्या कर दी पियम में ये बातें इसपस्ट हुई कि बच्ची के बलागतार किया गया उसके बाद इसी के गाउं के ही एक व्यक्त की को आइड़िपाई किया गया जिसने ये अपराध कारित किया था उसको आज गिरफ्तार किया गया है इस वेक्ष के उपर 15,000 का इनाम ततकाल भुसित किया गया था और इस वेक्ष की गिरफ्तारी हो गई साथी साथ इसको सनच्छन देने वाले इसके एक रिसेदार की भी गिरफ्तारी इसमें की गई ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवारी थान्यवारी थान्यवारी